अपने शरीर पर अगर गौर करें तो हमारा शरीर हमें प्रकृति और परमात्मा के घर से मिला हुआ एक अद्भुत वरदान है। हम सभी को केवल दूसरों का ही सम्मान करना न आए, बल्कि अपने शरीर का सम्मान करना भी आना चाहिए। शरीर की विशेषता तो देखो कि इसमें अलग अलग तरह के ऑर्गन्स हैं और सभी ऑर्गन्स जब तक इसके साथ चेतना का संयोग और संबंध है तब तक हर ऑर्गन्स अपना स्वतंत्र काम कर रहा है। देखो तो सही, दिमाग अपना काम कर रहा है, श्वसन तंत्र अपना काम कर रहा है। हमें काम करने के लिए कोई आदेश नहीं देना पड़ता, कोई रिक्वेस्ट नहीं करनी पड़ती, सब अपना काम अपने आप हो रहा है। हार्ट अपना काम कर रहा है, लीवर अपना काम कर रहा है, किडनी अपना काम कर रही है। सभी ऑर्गन्स स्वतंत्र काम कर रहे हैं, लेकिन फिर भी सबके बीच में कॉम्बिनेशन तो देखो, कोऑर्डिनेशन तो देखो कि सब एक दूसरे से अपनी मित्रता रखते हैं और कोई भी ऑर्गन किसी के विरोध में जाकर के खड़ा नहीं होता है। हमें अपना जीवन जीने के लिए स्वयं अपने शरीर से बढ़कर और किसी से क्या मोटिवेशन और क्या प्रेरणा मिलेगी। हर ऑर्गन आपस में कितना तालमेल है कि वो इस गति से सांस लेगा और वो उस गति से धड़कन चलेगी। यही शरीर की विशेषता है। शरीर एक व्यवस्था है, पर अगर हम इसके साथ में ध्यान और योग को जोड़ते हैं तो यह शरीर हमें और अधिक शुभ परिणाम देना शुरू करता है।
शरीर में हमारे ये जो दिखाई देने वाला शरीर है, ये तो स्थूल शरीर है जिसे हम रोज ही अपनी चक्षु इंद्रिय के द्वारा देखते हैं, लेकिन ध्यान के जरिए हम इसमें व्याप्त सूक्ष्म शरीर पर भी जागरूक होते हैं। शरीर के तीन स्तर, स्थूल शरीर, सूक्ष्म शरीर और कारण शरीर। अथवा यूं समझो, शरीर के पांच कोश हैं: अन्नमय कोश, प्राणमय कोश, मनोमय कोश, ज्ञानमय कोश और आनंदमय कोश। स्थूल शरीर जो दिखाई दे रहा है यह हमारा अन्नमय कोश है। पंच तत्वों से बना हुआ यह शरीर, यह देहपिंड, ये भोजन से और उससे मिलने वाली ऊर्जा से संचालित होता है। दूसरा कोश है प्राणमय कोश। इस शरीर में व्याप्त हमारी लाइफ एनर्जी, जीवनी ऊर्जा, जीवन शक्ति जो इस शरीर का मूल आधार है। तीसरा कोश है मनोमय कोश। मन की वह शक्ति जो प्रत्येक प्रकार की कल्पना, चिंतन, संकल्प और विकल्प करने में समर्थ है, वो है हमारा मनोमय कोश। चौथा है हमारा ज्ञानमय कोश, विजडम, बुद्धि, जिसके भीतर स्मृति करने की कल्पना है, जीवन पर विवेक का अंकुश लगाने की ताकत है और जीवन की सारी गति प्रगति जिसके द्वारा नियंत्रित होती है, वो हमारा ज्ञानमय कोश है। और पांचवा आनंदमय कोश है, वो कोश जो हमारी मूल आत्मा, मूल जीवात्मा, मूल सत्ता का गुणधर्म है, सत, चित और आनंद। तो वो कोश, वो हमारे भीतर की अत्यंत सूक्ष्म शक्ति जो जीवन के हजार उतार चढ़ाव के बावजूद हमें अंदर से खुश रखती है।
हम ध्यान और योग के जरिए अपने इन्हीं पंचकोशों के बीच में संतुलन लाते हैं। जहाँ जहाँ पर भी संतुलन विकृत हो जाता है, हम पुनः उस संतुलन को बिठाते हैं। हम सांसों पर अभी काम कर रहे हैं। हर सांस हमें प्रकृति और परमात्मा के घर से मिलने वाली ऊर्जा है, प्राण शक्ति है। जब सांस लो तो समझो हमें भगवान के घर से ऊर्जा मिल रही है। ये ऊर्जा हम पैदा नहीं कर सकते, ये ऊर्जा प्रकृति प्रदान करती है। इसलिए कहते हैं अधिक से अधिक पेड़ लगाओ ताकि हमें प्राकृतिक ऊर्जा के स्रोत और अधिक प्राप्त हो सके। जीवन में जिसने 4 संतानें पैदा की, पर 4 अगर वृक्ष लगा दिए, 4 संतानें तुम्हारे काम आए या ना आए, पर तुम्हारे द्वारा लगाए गए 4 वृक्ष वो स्वयं का भी कल्याण करेंगे और दूसरों का भी कल्याण करेंगे। हम शरीर के स्तर पर काम कर रहे हैं, प्राणमय कोश की तरफ बढ़ेंगे, अर्थात अपने शरीर में व्याप्त अपनी प्राण ऊर्जा के साथ अपनी सजगता, अपनी ध्यान की स्थिति संपादित करेंगे। प्राणायाम का अभ्यास करके शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाते हैं। अंदर में जमी हुई अपान वायु, कार्बन डाइऑक्साइड का रेचन करते हैं और अच्छी प्यारी मीठी मीठी सांसें लेकर के अपने भीतर प्राण शक्ति का संचार करते हैं। स्माइल ले लीजिए, इसे कभी मरने मत दीजिए। इसे तभी मरने दो जिस दिन ये पार्थिव शरीर हमारा छूट जाए, वरना हमेशा अपने आप को गुलाब के फूल की तरह खिलाए खिलाए रखो। आइए पहले हम प्राणायाम संपादित करते हैं और प्राणायाम करने के लिए पहले हम उदर शुद्धि और हृदय शुद्धि दोनों तरह के प्राणायाम संपादित करेंगे। पहले मुंह के रास्ते हमें पेट में जमी हुई अपान वायु, दूषित वायु को हमें बाहर निकालना है।
नासिका से सांस लेने का काम करेंगे और पेट से हमें सांस को बाहर निकालना है मुंह के रास्ते। ध्यान रखें, सांस जब निकालें पूरी सांस का रेचन करें जितना हम अपनी ओर से रेचन कर सकते हैं। प्रारंभ करते हैं 10 बार सांस को बाहर उलीचना। विश्राम लीजिए। और अब हम कर रहे हैं उदर शुद्धि प्राणायाम कपाल भाती। पहले मंद गति से 30 बार सांस लेने काम शरीर करेगा, हमें केवल बाहर उलीचने का काम करना है। विश्राम। और अब हम करेंगे मध्यम गति से, जितनी पहले गति से की थी अब उससे थोड़ा सा तेज गति से 30 बार।
विश्राम। और अब करेंगे तेज गति से 30 बार। विश्राम। पेट पर ध्यान दें, उदर प्रदेश पर आए हुए परिवर्तन को महसूस करें। एक अच्छी सी स्माइल लीजिए, आंखें खोलिए। अब हम लोग छाती के लेवल को, उसकी ऊर्जा को, उसकी प्राण शक्ति को और बढ़ाएंगे। प्राणायाम करने से शरीर के विषैलेपन दूर होते हैं, खास तौर पर वायु तत्व से जुड़े हुए। अब हम हृदय तंत्र, श्वसन तंत्र की कैपेसिटी को और बढ़ाने के लिए, हार्ट के ब्लॉकेज खोलने के लिए, श्वसन तंत्र के छोटे छोटे भीतर के छोटे छोटे अंगुरों तक और अधिक ऊर्जा पहुंचाने के लिए अब हम करेंगे हृदय शुद्धि प्राणायाम। दोनों हाथों को छाती के पास ले आइए। 10 आवृत्ति संपन्न करेंगे। पहले देख लीजिए एक बार। प्रारंभ करते हैं। विश्राम। दोनों हाथ नीचे ले आए, छाती पर गौर करें। छाती में आए हुए परिवर्तन को महसूस करें।